नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। बिहार विधानसभा चुनाव की तापीस अब अपने जोर पकड़ रही है। साल के शुरुआत में शुरू हुआ POSTER WAR अब भी जारी है और चुनाव की तिथियों की घोषणा होने से पहले भी यह POSTER WAR लगातार जारी है। लेकिन इस POSTER WAR में JDU RJD पर लगातार भारी होती नजर आ रही है, क्योंकि हम यह देख रहे हैं कि जेडीयू लगातार आरजेडी के खिलाफ पोस्टर जारी कर रही है, लेकिन आरजेडी काउंटर जेडीयू को नहीं कर पा रही है, क्योंकि परिवारवाद पर घेरने में jdu RJD को लगातार कामयाब होते नजर आ रही है। हमने कुछ दिन पहले भी एक पोस्टर देखा था जो कि पटना के इनकम टैक्स गोलंबर पर जारी किया गया था, जिसमें सजायाफ्ता कैदी नंबर तैंतीस इक्यावन लिखा गया था और उस पोस्टर में बाकायदा Lalu यादव को सलाखों के पीछे दिखाया गया था। उसमें Lalu यादव के पूरे परिवार का जिक्र किया गया था, उनके पदों के बारे में बताया गया था और कहा गया था कि किस तरह से Lalu यादव का परिवार जो है वो बिहार पर भार बनता जा रहा है। वहीं आज एक और फिर पोस्टर हमें पटना की सड़कों पर दिखाई दिया जा रहा है, जिसमें Lalu यादव के परिवार को फिर से बिहार पर भार बताया गया है। आप विजुअल में देख सकते हैं कि जो पोस्टर लगाया गया है उसमें सीधे सीधे Lalu परिवार को बिहार पर भार बताया गया है। पोस्टर में लिखा है, हत्या, लूट, अपहरण, भ्रष्टाचार, एक परिवार बिहार पर भार। इस पोस्टर में Lalu यादव और तेजस्वी यादव एक बस पर खड़े हैं जिसे लूट एक्सप्रेस बताया गया है। बस में तेज प्रताप यादव, राबड़ी देवी, मीसा भारती बैठी नजर आ रही हैं। जेडीयू लगातार पोस्टर आरजेडी के खिलाफ जारी कर रही है और परिवारवाद को लेकर आरजेडी को घेर रही है, Lalu परिवार को घेर रही है, लेकिन आरजेडी जेडीयू को नहीं घेर पा रही है। परिवारवाद को लेकर या अन्य किसी भी मुद्दे को लेकर आरजेडी जो है उतनी हमलावर जो है वो जेडीयू पर नजर नहीं आ रही है। बिहार विधानसभा चुनाव की तिथियों की घोषणा से पहले और जेडीयू लगातार अटैक करते जा रही है आरजेडी पर। अब देखना होगा कि इस पोस्टर के खिलाफ क्या आरजेडी कोई जेडीयू पर प्रहार करते हुए पोस्टर जारी कर रही है। फिलहाल ऐसा होता नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि पिछला जो पोस्टर जारी किया गया था जेडीयू की तरफ से, हालांकि उसमें कोई स्पष्ट जानकारी नहीं दी गई थी कि वो पोस्टर किसने जारी किया था, लेकिन यह कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि निश्चित तौर पर वो जेडीयू की तरफ से ही जारी किया गया होगा। आज फिर जो पोस्टर जारी किया गया है उसमें भी कोई स्पष्टीकरण नहीं है, लेकिन माना जा रहा है कि यह जेडीयू की तरफ से ही पोस्टर जारी किया गया है। अब आरजेडी क्या इस पर काउंटर करती है, यह देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं। धन्यवाद।